आइए अब हम जानते हैं एमाइन में होने वाली इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया को, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब आप ये तो जानते ही हैं कि जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है वह बेंजीन रिंग में होती है और इसीलिए हमें किसी एरोमेटिक एमाइन की आवश्यकता होगी। तो इसे हम एनिलीन के उदाहरण के द्वारा समझेंगे। तो जैसे कि आप जानते हैं जो एनिलीन है उसमें बेंजीन रिंग के साथ एक NH2 समूह जुड़ा होता है और इस NH2 समूह में नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर होता है और यह NH2 समूह बहुत ही सक्रिय कारक समूह है जो कि बेंजीन रिंग को बहुत अधिक एक्टिवेट कर देता है, सक्रिय कर देता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो इसका जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा है यह रिंग की तरफ इसे धकेल देता है और इसकी वजह से यहाँ पर जो बेंजीन रिंग है उसमें इलेक्ट्रॉन घनत्व बढ़ जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर हम देखें कि जो यह आर्थो एवं पैरा निर्देशी समूह है, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ती है वह आर्थो और पैरा समूह पर बढ़ती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि यहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन किस किस प्रकार से होती है। पहला उदाहरण हम देखते हैं हैलोजनीकरण, और इसमें हम उदाहरण लेंगे ब्रोमिनेशन का। तो जब हम एनिलीन की क्रिया ब्रोमीन वाटर से कराते हैं, ब्रोमीन वाटर में हम लेंगे बी बी आर टू जो जिसका जलीय विलयन लेंगे, तो यहाँ पर जो बी आर टू है यहाँ पर पहले इलेक्ट्रोफाइल का निर्माण होगा, जिसमें हम जानते हैं कि जो बी आर टू है उसमें से जो दोनों ब्रोमीन परमाणु हैं उनके बीच का इलेक्ट्रॉन जोड़ा किसी एक ब्रोमीन पर शिफ्ट हो जाएगा, जिससे बी आर माइनस बनेगा और जो दूसरा ब्रोमीन है वो बी आर प्लस के रूप में एक इलेक्ट्रोफाइल के रूप में तैयार हो जाएगा। और यह इलेक्ट्रोफाइल जब बेंजीन रिंग पे अटैक करेगा तो यहाँ पर हम जानते हैं कि जो बेंजीन रिंग में वहाँ पर आर्थो और पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है, तो इस वजह से ये ब्रोमीन यहाँ पर आर्थो और पैरा यानी कि दोनों आर्थो और एक पैरा पोजीशन पर यहाँ पर प्रतिस्थापित हो जाएगा और इस तरह से जो हमें व्युत्पन्न प्राप्त होगा एनिलीन का वह होगा two four six tri bromo aniline. तो इस तरह से हम देखते हैं कि ट्राई सब्स्टिट्यूटेड ब्रोमो कंपाउंड हमें यहाँ पर प्राप्त हो रहा है और इसकी वजह यह है क्योंकि जो एन एच टू समूह है बहुत ही सक्रिय कारक समूह है और वो बेंजीन को इतना ज़्यादा रिंग को इतना ज़्यादा एक्टिव कर देता है कि यहाँ पर एक साथ हमें ट्राई सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट मिलता है। लेकिन मान लीजिए हमें मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनाना है, तो इसके लिए हमें ये जो सक्रिय कारक समूह एमिनो समूह है उसकी सक्रियता को कम करना होगा और इसकी सक्रियता को कम करने के लिए हम एमीन समूह है उसका प्रोटेक्शन करते हैं, उसका परिरक्षण करते हैं और यह क्रिया कराई जाती है एसिलेशन के द्वारा, जिसकी क्रियाविधि आप पहले जान चुके हैं। तो यहाँ पर हम पहले जो एमीन समूह है उसका प्रोटेक्शन करेंगे एसिलेशन के द्वारा। इसके लिए एमीन की क्रिया कराई जाएगी, या तो हम एसिटल क्लोराइड से करा सकते हैं या फिर हम एसिटल एनहाइड्राइड से करा सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर ले रहे हैं एसिटिक एनहाइड्राइड, तो यहाँ पर आप जिसे का सूत्र होता है C H three C double bond O, फिर ओ, फिर C double bond O C H three. जब एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ हम इसकी क्रिया कराएंगे, सबसे पहले जो आपका एनहाइड्राइड समूह है, यहाँ से जो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच जो बॉन्ड है उसका विदलन होगा और जो कार्बन ऑक्सीजन का जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह ऑक्सीजन पर शिफ्ट हो जाएगा, जिससे ये यहाँ, यहाँ पर C H three C O O minus ion के रूप में यह रिप्लेस होगा। और दूसरा समूह जो हमें मिल रहा है C H three C O समूह, यानी कि एसाइल ग्रुप। तो यहाँ पर ये जो अब एमीन समूह में से हाइड्रोजन निकलकर वो जो एसीटेट आयन है उसके साथ जुड़कर C H three C O O H के रूप में ये पृथक हो जाएगा और दूसरी ओर जो यहाँ पर एसिल समूह है C H three C O समूह है वह आप यहाँ पर नाइट्रोजन से जाकर जुड़ जाएगा। और इस तरह से हमें जो माध्यमिक मिलेगा वो इस प्रकार से होगा जिसमें सी सिक्स एच फाइव ये बेंजीन रिंग होगी, जिस साथ ही साथ इसमें एन एच समूह होगा और उससे जुड़ा होगा C double bond O C H three समूह। तो इस तरह से यहाँ पर माध्यमिक हमें मिल रहा है, उस, उसे हम कहेंगे एन फेनाइल एन एसिटेनिलाइड। तो इस तरह से यहाँ पर एक माध्यमिक मिला। इसके पश्चात अब जब हम इसका ब्रोमिनेशन कराएंगे तो यहाँ पर हमें जो उत्पाद हो, प्राप्त होगा वो मोनो सब्स्टिट्यूटेड उत्पाद प्राप्त होगा। वो ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो अभी एन एच टू समूह में जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा था वह एमीन में वह बेंजीन रिंग के साथ अनुनाद के द्वारा यह इसे ज़्यादा एक्टिव कर पाता था। लेकिन अभी यहाँ पर चूँकि सी ओ सी एच थ्री समूह जुड़ चुका है और इसलिए अब जो नाइट्रोजन पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह रिंग की तरफ न जाकर यह एसिल समूह के नाइट्रोजन कार्बन वाले जो के बीच वहाँ पर चला जाता है, जिससे यहाँ पर नाइट्रोजन कार्बन के बीच द्विबंध बन जाएगा और तथा जो कार्बन ऑक्सीजन के बीच जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह ऑक्सीजन पर शिफ्ट हो जाएगा, जिससे ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और नाइट्रोजन से चूंकि लोन पेयर शिफ्ट हो गया है इसलिए नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और इस तरह से यहाँ पर जो संरचना हमें प्राप्त हो रही है उसमें अब नाइट्रोजन पर लोन पेयर उपस्थित नहीं है, जिससे यह रिंग को उतना एक्टिवेट नहीं कर पाएगा। और इस वजह से अब यदि हम इसका ब्रोमिनेशन करते हैं तो हमें प्रोम, पैराब्रोमो सब्स्टिट्यूटेड कंपाउंड प्राप्त होगा। तो इस तरह से जब हम इसे ब्रोमीन से क्रिया कराएंगे तो जो ब्रोमो है वह पैरा पोजीशन पर यहाँ पर प्रतिस्थापित हो जाएगा और इस तरह से हमें पैरा ब्रोमो एसिटेनिलाइड प्राप्त होगा। और आगे अब हमें पूरा जो एमीन समूह है उसे प्राप्त करना है, इसलिए आगे इसका हम अम्लीय या क्षारीय माध्यम में जल अपघटन कराएंगे, जिससे हमें NH2 समूह वापस मिल जाएगा। और इस तरह से हमें पैरा ब्रोमो एनिलीन एक मोनो सब्स्टिट्यूटेड कंपाउंड प्राप्त होगा। तो इस तरह से हम एसिलीकरण अभिक्रिया के द्वारा जो एमीन समूह है उसकी रिएक्टिविटी को कम करके ट्राइब्रोमो व्युत्पन्न की जगह पर मोनोब्रोमो व्युत्पन्न प्राप्त कर सकते हैं। चलिए इसके बाद हम देखते हैं इसी तरह से एक और इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, और यह अभिक्रिया है नाइट्रेशन, नाइट्रीकरण की अभिक्रिया। इसके पहले भी हमने नाइट्रीकरण की अभिक्रिया देखी है फिनॉल वाले केस में भी, और वहाँ पर हम जानते हैं कि जब नाइट्रीकरण की क्रिया कराई जाती है वह यहाँ पर सांद्र नाइट्रिक एसिड और सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड की उपस्थिति में कराई जाती है। अब जब यहाँ पर हम सांद्र नाइट्रिक एसिड और सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड लेते हैं तो यहाँ पर हमें जो इलेक्ट्रोफाइल प्राप्त होता है वह होता है नाइट्रोनियम आयन, NO2 plus ion, है ना। ये किस तरह से प्राप्त होता है इसे हम कई बार उदाहरण के द्वारा समझ चुके हैं। तो यहाँ पर हमें इलेक्ट्रोफाइल NO2 plus प्राप्त होता है और ये इस स्थिति में भी यहाँ पर चूंकि अभी ये NH2 समूह इसमें उपस्थित है एनिलीन में, जो काफ़ी सक्रियकारक समूह है, और इसलिए हमें जो यहाँ पर प्रोडक्ट प्राप्त होता है, उत्पाद प्राप्त होता है, उसमें से पैरा और आर्थो समूह का मिश्रण प्राप्त होता है। और यहाँ पर हम देखें जो पैरा समावयवी है, पैरानाइट्रो एनिलीन जो है वह 51% प्राप्त होता है, और साथ ही साथ जो आर्थोनाइट्रो एनिलीन है वह काफ़ी कम, केवल 2% प्राप्त होता है। और इसका कारण भी हम जानते हैं, क्योंकि जो पैरानाइट्रो एनिलीन है यानी कि जो पैरा समावयवी है वो काफ़ी सिमेट्रिकल होते हैं तथा उनमें स्टीरिक हिंडरेंस भी, त्रिमिक बाधा भी नहीं होती है। इसकी वजह से इनकी ये ज़्यादा स्थायी होते हैं और इसलिए इनकी मात्रा ज़्यादा बनती है। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इनके प्रतिशत में जो पैरा समावयवी है वो 51% बन रहा है, जबकि आर्थो समावयवी केवल 2% बन रहा है। तो बाकी के जो 47% समावयवी हैं वो किस पदार्थ के बनेंगे, किस कंपाउंड के बनेंगे? तो यहाँ पर हम बता दें कि जब हम नाइट्रीकरण की क्रिया करते हैं जो कि, जो कि एक प्रबल अम्लीय माध्यम में कराई जाती है, तो इस स्थिति में यहाँ पर आर्थो और पैरा समावयवी बनने की क्रिया के साथ-साथ यहाँ पर एक और पैरेलल क्रिया होती रहती है। वहाँ पर यह होता है कि चूंकि यहाँ पर माध्यम प्रबल अम्लीय होता है और यहाँ पर H प्लस आयनों प्रोटॉन की अधिकता होती है, इस वजह से जो एनिलीन है जिस पर कि एक इलेक्ट्रॉन जोड़ा है और तो यह आसानी से एक प्रोटॉन ग्रहण कर लेता है और इस तरह से C six H five N H three plus यानी कि एनिलीनियम आयन का निर्माण करता है। और जब इसकी ये जो एनिलीनियम आयन है, चूंकि आप इसके पास इलेक्ट्रॉन जोड़ा नहीं है, और यह anilinium ion minus R effect, ये ऋणात्मक अनुनाद प्रभाव या ऋणात्मक मीजोमेरिक इफेक्ट ये शो करता है। और इस तरह से ये जो है अब जो इलेक्ट्रॉन जोड़े चूंकि इसके पास नहीं है, वो रिंग की तरफ न जाकर जो रिंग में जो पाई बंद पाई इलेक्ट्रॉन जोड़े होते हैं वह नाइट्रोजन की तरफ यानी कि रिंग से बाहर की तरफ यहाँ पर शिफ्ट होने लगते हैं। और इस वजह से यहाँ पर हम देखेंगे कि इसकी वजह से मेटा स्थिति पर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो मेटा स्थिति पर बढ़ जाती है और इसकी वजह से यहाँ पर जो एक और उत्पाद प्राप्त होता है आर्थो और पैरा समय समावेवी के साथ साथ यहाँ पर मेटा समावेवी भी प्राप्त होते हैं और यहाँ पर मेटा नाइट्रो एनिलीन इसका 47% मिलता है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि ये जो नाइट्रीकरण की अभिक्रिया है ये ब्रोमिनेशन से अलग है और यहाँ पर पैरा समावेवी तथा मेटा समावेवी मिलते हैं, जबकि आर्थो समावेवी का प्रतिशत काफ़ी कम होता है। तो यह है नाइट्रीकरण की अभिक्रिया। और इस तरह से हम देखें कि मान लीजिए यहाँ पर भी हमें केवल एक ही प्रकार का उत्पाद प्राप्त करना है, मोनो सब्स्टिट्यूटेड कंपाउंड यदि हमें प्राप्त करना है तो यहाँ पर भी हमें पहले जो एमीन सक्रियकारक समूह है उसका प्रोटेक्शन करना होगा और इसका प्रोटेक्शन करेंगे हम एसिलेशन के द्वारा। तो यहाँ पर हम एसिलेशन करेंगे, एसिलेशन के द्वारा जो एन एच टू समूह है उसका प्रोटेक्शन हो जाएगा और इस तरह से अब यहाँ पर जब इसका हम नाइट्रीकरण करेंगे तो यहाँ पर हमें पैरा नाइट्रो एसिटेनिलाइड यहाँ पर मिलेगा और पैरा नाइट्रो एसिटेनिलाइड इसका अम्लीय या क्षारीय माध्यम में जब हम जल अपघटन करेंगे तो हमें मुख्य उत्पाद के रूप में पैरा नाइट्रो एनिलीन मिलेगा। तो इस तरह से एसिलीकरण की अभिक्रिया के द्वारा इसे एमीन समूह को प्रोटेक्ट करके हम मोनो सब्स्टिट्यूटेड उत्पाद प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं एक और इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन और ये है सल्फोनेशन। यहाँ पर हम देखें सल्फोनेशन, और हम जानते हैं कि सल्फोनेशन की जो क्रिया है वह सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड के द्वारा कराई जाती है। अब यहाँ पर जब एनिलीन की क्रिया सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड के साथ कराई जाती है तो यहाँ पर क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड है और इससे यह प्रोटॉन त्यागता है और इसके जो H plus ion हमें प्राप्त होंगे उसे ये जो NH2 समूह है जिसके पास एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है और वह उसे ग्रहण कर लेता है। और इस तरह से यहाँ पर NH3 plus ion, यहाँ पर एनिलीनियम आयन बनता है, लेकिन तुरंत ही जो बचा हुआ, जो सल्फ्यूरिक अम्ल से बचा हुआ पार्ट है यानी कि HSO4 minus जि, जिस पर कि ऋणावेश है, यह इस धन आयन के साथ जुड़कर एक योगात्मक माध्यमिक का उत्पादन कर लेता है। और इस तरह से यहाँ पर, यहाँ पर जो कंपाउंड हमें मिलता है उसे हम कहेंगे एनिलीनियम हाइड्रोजन सल्फेट। इसका सूत्र आप देख सकते हैं यहाँ पर C six H five N H three plus, जिसमें नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज है तथा उसी से जुड़ा हुआ है H S O four minus. तो इस तरह से यहाँ पर हमें एनिलीनियम हाइड्रोजन सल्फेट प्राप्त होता है। और आगे जब हम इसे जैसे ही थोड़ा गर्म करते हैं और ये करीब चार सौ तिरपन से लेकर चार सौ तिहत्तर केल्विन तक जैसे ही हम इसे गर्म करते हैं, इसमें से जल का एक अणु बाहर निकल आता है। और जल के अणु निकल जाने के साथ ही साथ यहाँ पर रीअरेंजमेंट की क्रिया होती है, जिसमें कि ये जो एच एस ओ थ्री समूह होता है यानी कि सल्फोनिल समूह है, वह वहाँ से पृथक होकर बेंजीन रिंग में AMINE समूह के पैरा पोजीशन पर जाकर प्रतिस्थापित हो जाता है। तो इस तरह से हमें यहाँ पर para amino benzene sulphonic acid प्राप्त होता है, जिसमें कि एमीन समूह तथा सल्फोनिल समूह एस ओ थ्री एच समूह एक दूसरे के सापेक्ष पैरा स्थितियों पर होते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो एमीन समूह है जिस पर के नाइट्रोजन पर एक लोन पेयर है तथा जो सल्फोनिल समूह है एस ओ थ्री एच समूह, तो एस ओ थ्री एच समूह में से एक प्रोटॉन का यहाँ पर एमीन समूह और सल्फोनिल समूह के बीच यहाँ पर ट्रांसफ़र होता रहता है। और इस तरह से हमें जब ये एस ओ थ्री एच समूह का जो हाइड्रोजन या प्रोटॉन है जब एमीन समूह के पास चला जाता है, क्योंकि वहाँ पर लोन पेयर है और इसकी वजह से वहाँ पर ये शिफ्ट हो जाता है, तो उस समय यहाँ पर N S three plus ion बन जाता है, जबकि एस ओ थ्री के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं एक ही स्पीसीज है जिसमें कि एक तरफ पॉजिटिव चार्ज भी है और दूसरी तरफ यहाँ पर पैरा पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज भी होता है, और इस तरह जो स्पीसीज तैयार होती है उसे हम कहते हैं ज्विटर आयन। तो इस तरह से हम देख रहे हैं ये पूरी प्रक्रिया सल्फोनेशन की प्रक्रिया कहलाती है, जिसके द्वारा हम पैरा प्रतिस्थापी प्राप्त करते हैं, para amino benzene sulphonyl acid, साथ ही साथ इसे हम सल्फानिलिक एसिड भी कहते हैं। तो ये अभिक्रियाएं हैं इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाओं के उदाहरण हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं हैं उसमें एल्किलेशन और एसिलेशन भी शामिल होते हैं। लेकिन हम बता दें कि जो एमीन होते हैं, एरोमेटिक एमीन, इनमें एल्किलेशन और एसिलेशन की क्रिया नहीं हो पाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि हम जानते हैं कि जब एल्किलेशन होगा तो एल्किलेशन की क्रिया में हम एमाइन की क्रिया कराएंगे किसी एल्किल हैलाइड से। मान लीजिए हम C H three C L methyl chloride से इसकी अभिक्रिया कराते हैं और इस एल्किलेशन की क्रिया या एरी, एरिलेशन की क्रिया में ये एल्किलेशन की क्रिया या एसिलेशन की क्रिया में हम एक उत्प्रेरक का उपयोग करते हैं और यह है A L C L three, aluminium trichloride. Aluminium trichloride एक लुईस एसिड होता है, जबकि हम जानते हैं कि जो एमीन है वह क्षारीय प्रकृति का होता है और इसलिए यहाँ पर एमाइन जो कि प्रबल क्षारीय है वह लुईस अम्ल के साथ जुड़कर एक जो योगात्मक लवण का निर्माण कर लेता है और इस योगात्मक लवण का सूत्र आप देख सकते हैं यहाँ पर होगा C six H five N H two A L C L three. तो इस तरह से योगात्मक लवण बन जाने की वजह से यहाँ पर एसिलेशन या एल्किलेशन की क्रिया नहीं हो पाती है और इसीलिए एमीन में फ्रीडल क्राफ्ट एसिलेशन या एल्किलेशन नहीं होता है।